हालो इस्टुडेंट्स बेलकम टू पीवियार इस्टडी तो बच्चों आजाओ जल्दी से फटा फट भाई आपकी कलास शुरू हो चुकी है साथियों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को और साम को साथ बजे हर दिन कलास चलती है आपको एक महत्तपुर्ण बात बता द बच्चा लेकिन आप लोग हमें पहले दो मिनिट का टाइम दोगे ठीक है सभी बच्चे पहले जूड़ जाओ जूड़ने के बाद बताओ कि हाँ आप जूड़ गयो हो उसके बाद फिर हम आगे निर्ड़े करते हैं ठीक है ना रंजीत जी ठीक है ना समझ में आ रहा पारोगे सभी उसके बाद कलास सुरू होगी आप लोग कहीं मत जाना कोई कहीं नहीं जाएगा ठीक है चलो ओके ठीक है तो क्या करें फिर सुरू करें सभी आ गए उदर सिंग देखो बात क्या नहीं है एक्चुली सभी बच्चे जुड़ जाया इस वजह से हम सोचते हैं कि थोड़ा सा बेट कर ले और आज हम आपको विहाइंड व्यू दिखाने वाले हैं कैसे हम पढ़ाते हैं कैसे कैसे यहा पर तो आप सिर्फ कलास देख वाओगे अगर आप प्वियर स्टेडी 4.0 चैनल पर जाओगे तो उस पर क्या दिखेगा ना आपको उस पर यह दिखेगा कि पीछे से हम कैसे पढ़ा रहें कैसे दिख रहें कहां खड़े हैं नीचे क्या है उदर बगल में गंदा गंदा क् समझ रहे हो ना इसी को कहते हैं बिहाइंड व्यू कैमरे के पिछे से लेकिन हम दो मिनट में कलास शुरू करेंगे इसलिए आपसे थोड़ा टाइम ले रहे हैं कोई जायेगा नहीं ठीक है कोई जायेगा नहीं पूजा परजा पती जी मैं आपका कमेंट देख पा रहा हू पंकज किरन महर्या बस थोड़ा सा आप लोग रुख जाएए आधा मिनट ज्यादा आपसे टाइम निर लेंगे थोड़ा सा ठीक है कोई जाना नहीं तो शुरू करें दिख नहीं रहा भाई एक मिनट आप प्लीज वेट करिए कोई जाया नहीं भाई कोई भी नहीं जायेगा बस थोड़ा सा आप लोग यह बताईए सबसे पहले हमने एकसरसाइज 7.3 तक पढ़ा दिया आपने क्या पीछे का सब कुछ पढ़ लिया हाँ बताईए आपने पूरा पढ़ लिया कि नहीं हमारी हाइट दिख जाएगी सही बता रहे हो बच्चा हमने 7.3 तक पढ़ा दिया कौन-कौन वहां तक पूरा किया जल्दी से हाथ उठाओ कौन-कौन पूरा कर लिया 7.3 तक चुकि 7.3 भी खतम होने वाला है जल्दी से हाथ उठाओ कौन-कौन खतम कर लिया भई कर लिया हो आदर्स मोहित जो बच्चे नहीं करें देखो यार सब पढ़ा दिया गया पीवियर स्टडी चैनल देखो न प्लेलिस्ट में जाके देखो प्लेलिस्ट में देख लो सब पढ़ा दिया गया है अरे तुम देखोगे कब सब पढ़ा दिया गया ये देखो चैप् एक सथ है वो भी पूरा हो जाए उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे अगर कोई दिक्कत होती तो आप नहीं संकोच हमें बता सकते हो यार इक दम यह तो परिसान करके रख दिया भई कि यह यह नई मुसीबत पता नहीं कौन से आ गई इसमें आज आप लोगों का कुछ टाइम इसमें जायेगा क्यूंकि मैंने कुछ सोचा था दूसरा लेकिन कुछ हो रहा दूसरा यार मतलब यह लोग मुझे परिसान करके रखती है यूटूब आले भी और यह इस्टूडेंट भी देखिए कैसे कैसे क्या क्या यहां पर होता है भाईया देखो आपको सी आर पी सी टी जो भी आपको जानना सब मिल जाएगा आप एक काम करो जाके वहां देखो किसमें वीडियो का जो प्लेलिस्ट है ना उसमें जाके देख लो झाल देखो चाल अ बाइखो किसमें जाएगा जाएगा जाएखो किसमें देखो आटार अ जाएगा आपको जाता है एक मिनुट रुख जाओ भाई को जाएगा नहीं ठीक है बस आज आपका थोड़ा फ़र टाइम जाएगा आज मैं आपको कुछ नया दिखाने वाला हूं कि अगर कि अगर कि अगर कि कि ठीक ना बस आपसे 40 सिकेंड लेंगे ओनली 40 सिकेंड भाई बस सिर्फ 40 सिकेंड सॉरी लेट के लिए सॉरी सिर्फ 40 सिकेंड बस तुरंद पढ़ा रहा हूं तुरंद पढ़ा रहा हूं ओनली 40 सिकेंड ओनली 40 सिकेंड भाई जाना मत देखो देखो एक मिनट बस हो गया मिलिए वो कमेंट करके बता दें पीछे अभी तक बहुत कुछ पढ़ा दिया गया है ठीक है चलो बस शुरू हो रहा है ओके देखो रोज ऐसा नहीं होता है आज ही हो रहा है आज ही ऐसा हो रहा हर दिन नहीं होता है है हलो इस्टुडेंट्स चलिए तो बहुत सूरू हो चुकी आपकी क्लास और यह दूर से भी लोग देख रहे हैं वह बिहाइंड वियू में तो कुष्चन कहां था कौन सा कुष्चन नंबर था आपको पता है न देखो इसमें अभी तक आपने दो कुष्चन देख लिया त चुके हैं वलबीर सिंग अराधना राजपूत अनुराग कुमार और पंकच जोती पांडे मोहित गनेश और मीना रोहित सौराफ सभी जुड़े हुए हैं मैं सभी का नाम नहीं ले सकता हूं माफी चाहता हूं चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए कुष्चन पहले पढ़ कुष्चन कहता है कि एक तिर्भूज ABC की दो भूजाएं AB और BC ये तिर्भूज है इसकी दो भूजा AB और ये BC आगे देखो जैसे जैसे बोलेंगे वैसे पढ़ते जाओ कहरा तथा माधिका AM क्रमसा दूसरे तिर्भूज की भुजाओं PQ और QR तथा माधिका PN के बराबर हैं कहने का इनका ये मतलब है कि इस तिर्भूज की जो भूजा AB है और ये जो भूजा है BC ठीक है और ये जो मादिका बीच में है मीडियन एम ये दूसरे तिर्भूज यानि कि जो सिकेंड वाला ट्रेंगल है ये वाला इसके संगत भूजा एक परकार से अगर बोलें जैसे देखो इसमें लिखा है न करमसा पीक्यू क्यू आर तथा मादिका पी एन के बराबर है यानि कि जो वो दूसरे तिर्भूज के ये क्यू आर के बराबर है तथा फ़र्ष्ट ट्राइंगल की जो मादिका अनिमीडियन एम है वो दूसरे ट्राइंगल की मादिका ये पी एन के क्या है बराबर है ये चीजें आपको क्या करी गई है बताई गई है दी गई है ठीक है चले आगे आप देखो ध्यान दो अब क्या करेंगी हम बहुत ही आसान है एकदम सिंपल है एक लाइन दो लाइन का कुष्चन है आप लोग इसको बड़े अराम से कर सकते हो सबसे पहले आप लोग लिखोगे दिया है यहाँ पे लिखो हल दिया है देखो इसमें हमें बहुत चीजें दी गई है धेर सारी चीजें दी गई है भाई बहुत से बच्चे उसमें विहाइंड वियू में भी देख रहे हैं फी वियार स्टडी के चलिए उनसे बात नहीं कर सकते हैं फिलहाल देखो हमें इसमें बहुत सारी चीजें दी गई हैं एक तो हमें ABM और PQN को सरवांगसम सिद्ध करना है, मदलब kang RuleS करना है दूसरा हमें फिर इसमें करना है ABC और PQR को kangalorg करना है यानि ABM और PQN यानि यह तिर्भुज और यह तिर्भुज हमें सरवांगसम करना है फाइस्ट वाले में दूसरे वाले में में यह पूरा तिर्भूज यह और यह कंग्रेंस करना है दो पार्ट में करने है ठीक है इतना समझ में आ रहा ना आवाज उधर साइड तो कमी जा रही होगी तो चलो यह आपका एक्सरसाइज है सेबन पॉइंट तीन इक्सरसाइज कौन सा सेबन पॉइंट नमबर थर्ड तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप लोग जल्दी से लिखो फटाफट जो भी चीज़ें दी गई हैं उनको जल्दी लिख लो यह पेज नमबर अगर कुछ बच्चे लिखना चाहत ना इसमें किसी को को डाउट नहीं ना देखो यह साइट बी सी जो है वो क्यू आर के बराबर है यह आल्रेडी कुश्चन बार बार पढ़ो आप कहरा कि एबी बी सी तथा मादी का एम क्रम सा मतलब यह तीनों जो भूजाय दी गई हैं वो सीरियल वाइज क्रम सा दूसरे तिर्भूज के दूसरे तिर्भूज मतलब कौन सा अरे यह नीचे वाला जो दिया इसके पी क्यू क्यू आर तथा मादी का पी एन के बराबर है यानि कहने का यह मतलब इनका सीधा सीधा कि जो भूजा एबी है वो पी क्यू के बराबर है यह एबी जो है वो पी क्यू के ब बराबर है ठीक है इसमें के किसी को कोई डाउट नहीं न हमने लिख लिया बीसी इक्वल क्यू आर ठीक है आप देखो ध्यान दो अगर बीसी क्यू आर के बराबर है तो यह बीच वाली जू क्या माधिका है बाइप बीच में जो लाइन आई क्या है वो अगर यह मीडियन है तो हाफ हाफ डिवाइड करेगी कि नहीं बोलो भाया अगर यह रेखा इसकी माधिका है तो आधा पाश्वर और आधा इसर बराबर बराबर होगा होगा ना बराबर के नहीं होगा नहीं तुम क्या कर सकते हो इसको लिग सकते हो One Apoign to be see Hatta करदो और ये भी किस के बराबर होगा One a poign to कि वार के बराबर होगा इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए यह ठीक है आप देखो एक बात और एक बात और क्या है भाई यह अगर यह आधा आधा बांट रही माधिका तो इसका जो आधा पार्ट है QN यह इसके BM के बराबर होगा कि नहीं बराबर होगा देखो अगर यह line एम इसमें एमाधिका है पिएन तो यह जो रेखासन पार्ट एम आधा-धा बाटे गी नहीं या इधर वाला पार इधर वाले के बराबर होगा और जब सब भुजायन यह आपस में बराबर है तो ओर रूजिए यह आधा आधा भाग भी तो तो बराबर होंगे ना तो तूम क्या कर सकते हो लिख सकते हो बीएम इक्वल क्यूं ऐसा क्यूं कर रहे हैं क्यूंकि हमें अभी इसका आगी काम लगेगा इसलिए हम इसको लिख रहें ठीक है चलो लिखो भाई उसके मत देखने तो तुम लोग जान जाो कि पीछे का का हो रहा है लिखो इसको आप गैसा number 5 बना सकते हो क्या बना सकते हो इसको क्सिने फाइस्ट ठीक लेख जो इसको समीकरण नंबर 1 वहर रीजन क्या होगा यहिट्स सबतार बंद कारण कैसे लिखोगे कारण लिखो इसका रीजन लिखो यह यह बराबर इस लिए हैं क्योंकि एम वा पी एन इनकी मीडियन है इनकी क्या है माधिका है लिखो जल्द लिखो फट से लिखो एम एंड पी एन आर मीडियन आफ बी सी एंड कौन सा बुझा दूसरा नीचे क्यू आर एम एंड पी एन आर मीडियन आफ बी सी एंड क्यू आर ठीक है इतना हो गया इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न मैं सभी का कमेंट नहीं पढ़ सकता हूं इसलिए माफी चाहता हूं क्योंकि आप लोग को धेर सारे कमेंट आते हैं टाइम बर्बाद होता है है ना पावन राज ब्लू फोन है अच्छा अच्छा कि आप लोग पीछे फे देख लिए चलो तो यह हो गया अब चलो इतने में तो अभी कुछ हुआ ही नहीं अब हम तीरभूज में चलते हैं जो हमें सिद्ध करना प्रूब करना उसमें चलते हैं ठीक है नीचे भी दिख रहा है ना नीचे द सांख कर रहे हूँ सब मैं जाकर इधर उधर ते रभूज ए बी एम मतलब या ट्रैंगल एक बीम और बीम आ और प्रीकी याञाल हममें क्यू एन से देखो भाई या इसमें बहुत सारी बुजाएं बराबर दी गई है ना दी गई है ना इसमें कौन-कौन पढ़ रहे हो भाई चुप-चाप तीन नंबर पर आजाओ पीबीर स्टेडी 3.0 पर क्योंकि यहां पर पढ़ाई नहीं हो रही यहां पर तुम्हें आपक इस है तो मैं पहले ही बराबर करवा चुका हूं यह देखो उपर यह बराबर कहां करवाया था ओज拜拜 का लिखो संफस्ट कि समीकरण एक से कोई भी लिख लो आपको इसको यह बराबर क्यों है समीकरण एक से ठीक है आदर्फ जोसी आरा समझ में ना आधर्फ जो सी मिस्टर थोड़ा सा भाइक कर लो आबुए वीडियो को थोड़ा सा भाइक कर लो आपको क्लियर हो जाएगा पिंकी सिंग्ठाकूर आपका इंटर्नेट नहीं चलता कल भी नहीं चल रहा था आप परिसान मत होगा अपना इंट्रनेट थोड़ा थी कर मैं मिटाओंगा लेकिन फिर मुझे ये सब चीजें फिर से उपर लिखनी पड़ेंगी क्योंकि आपको केंग्रुएंस करने के लिए एक साथ दिखाना पड़ेगा ना विकास पाल पावन राज भाई पूरा कलास देखो इमानदारी से चलो ये चीजें अगर आपने नहीं लिखा था तो वीडियो बैक करके लिख लो जो मैं इरेज कर रहा हूं इसको वह आप वीडियो बैक करके लिखो ठीक है ये चीजें मैं मिटा दूंगा जो मैंने लिखा है उपर से फिर से लिखूंगा अगर आपने लिख लिया तो अच्छी कोई बात है हाँ नहीं लिखा है तो कोई बात नहीं चलो एक नया टॉपिक इसमें से जो है उसके आगे हम लोग उपर से करेंगे ठीक है जोती जी देखिए आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है जिनको भी क्लीन नहीं दिख रहा उनका इंटरनेट से लो है अपना दो जगा है काफी जगा है चलो आगे अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे ए बी यम एंड पी क्यू एन लिको तिर्भूज ए बी यम और तिर्भूज पी क्यू यान से देखो भाई अभी अभी हमने फाइंड किया था बी यम इक्वल् QN लिको बी यम इक्वल् QN यह बराबर क्यूं है ďक्वसर फाह्ज से नहीं करण नमबर एक से लिख दो सवी करण एक से English Medium वाले लिखेंगे By Equestion Fast English Medium वाले बच्चे लिखेंगे By Equestion Fast ठीक है? आप देखो आगे समझो यह इसके बराबर हो गया चुकि हमें पता है कि हमारा Question कह रहा है कि इसकी जो भी भूजाएं है A, B वो दूसरे के P, Q के बराबर है B, C दूसरे तिर्भूज के Q, R के बराबर है इसकी मादिका A, M दूसरे तिर्भूज के P, N के बराबर है तो जब यह आपस में बराबर दी ही गई है पहले से तो इसमें तो कुछ जादा करना ही नहीं है है ना? चलो लिख दो लिखो A, B बराबर P, Q region क्या है? दिया है region लिख दो दिया है और भी दिया इसमें सब तो दिया यार अरे भाई हम यह तिर्भूज सरबांग सम कर रहे है यह जहां हाथ रख रहे हैं यह A, M भी तो P, N के बराबर दिया है लिखो A, M इक्कॉल P, N region लिखो दिया है जब भाईया इसमें सब दिया ही है तो congruence के लिए हमें तीन चीज़ें ही तो बराबर चाहिए है ना? तो तुम क्या करोगे? लिखो तिर्भूज A, B, M congruence to तिर्भूज P, Q, N हो गया सरबांग सम क्यूं? region लिखो by S, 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 Rool मतलब भूजा, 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 सरबांग समता नियम से ये दोनों तिर्भूज सरबांग सम हो गए क्योंकि तीन भूजा है आपस में बराबर हो गई हो गए सरबांग सम जो बच्चे C, P, C, T, Rool नहीं देखे हैं वो बच्चे उसे जरूर देख ले देखो, डिस्क्रेप्चन में हो सकता लिंक मिल जाए, नहीं तो आप कलास के बाद में संपर करना, कमेंट करना आपको मिल जाएगा बीना C, P, C, T, Rool के आप समझ नहीं पाओगे C, P, C, T, Rool में आपको ये बेसिक कांसेप्ट रिखाया गया है कि एक ऐसे कोई कोण भूचा जो है वो किसी दो सरवांगसम तिरभूच के आपस में बराबर होते हैं इक्वल होते हैं ये सारी चीज़ें आपको बताई गई है है ना, आप लोग समझ गए ना, चलो फिर आगे बढ़ते हैं इतनी सारे चीज़ें हो गई clear अब देखो ये पहला हो गया इसमें दो करना था पहला हो गया कि चलो हो गया पहला अब हमें काम कर सकते हैं देखो हमने क्या किया का nerd A B M and do P Q n इसको करदिया नज इसको सरवांगस्टम हमने सिद्ध कर दिया अब तुम्हें काम कर सकते हो क्या कर सकते हो एक काम यह कर सकते हो कि इनके माध्यम से तुम कोई कोण बराबर कर सकते हो अगले क Battery के लिए काहे अगले में ABC को PQR के बराबर सर्मांग्सम करना है तो अगर ये बराबर होगा कियों क्यों कि बराबर होगा सीपीसी्टी रूल से बराबर होते हैं कि नहीं दो सरवांग सम्तिरभूज में उनकी संगत भूजाएं भी बराबर होती है यह सब आप लोग सीपी सीटी नियम में पढ़े हो सीपी सीटी मतलब होता है करस्पांडिंग मतलब उसका फुल फाम तुमने आपको हिंदी में बढ़ाया था यानि जो संगत कौन संगत भूजाख के बारे में completed दैने वो सीपी सीटी में करते हैं ठीक है चलो में कि आगे चलें कर दो हाँ इंग्लीज में बोले अच्छा बही यह चलो इंगली बोलेंगे अब इसको मिटा दे ओके इसको मिटा भाई जल्दी से मिटा कि आगे बढ़ो इसका फार्ट हो गया सिकेंड पार्ट पर अब हम लोग चलते हैं सिकेंड पार्ट आप ध्यान से देखो reject है फाइस्ट पाइट हो गया है शिकेन्द पाइट बें चलो आगे चल दी से हाँ छलो सिकेंड पाइट ऑगध सिकेंड पाइट में का करना है एबी-सी को पूरा का पूरा ट्राइंगल ए बी सी और ये पी क्यू आर ये पूरा क्या करना है सरवांगसम सिध्र करना है ठीक है अब ध्यान दो कैसे मतलब समझो अच्छे से समझो ठीक है कि हाँ केरफूल सीगेंट फार्ट देखो अब यहां पर लिख दो सिकेंट पार्ट लिखो अभी अभी हमने क्या किया है दो तिरभूच को का इंग्रों सिध्र किया को बच्चा समझ रहे हो आप लोग देखो पढ़ने फिजादा तो यह बिहांड भी वाले में देख रहे हैं कि बैग्ग्राउंड देख रहे हैं अरे यहार यहां बहुत जंगल टाइप का जहां यह बैग्राउंड होगा चलो है है यहां पर लिखो चूकी ट्रेंगल हो था है ए प्राइंगल कि आप यह सरवांग संहें किसके P Q NK ये दोनों क्या है तिरबुच सरवांग सम मैंने पहले से कर लिया है अब तुम का लिखोगे लिखो आता हाँ कोड ये वाला कोड B इसे लिखोगे A B M ठीक है A B M जो है बच्चा वो बराबर होगा किसके किसके बराबर होगा तुम लोग इसमें मत देखो भाई चलो तीन नमबर पर देखो पढ़ाई करो अगर पढ़ना है तो यह दूसरे वाले के बराबर होगा पी क्यू एन के ठीक है किसके बराबर होगा पी क्यू एन के चलो जल्दी करो फटा फट करो A B M मतलब कहने का यह कौण B वाला वो कौण के बराबर होगा क्यूंकि यह दोनो तिर्भुझ जो है वो क्या है वो क्या है यह दोनो तिर्भुझ अगर सरबांग समहें तो यह कौण संगत कौण भी बराबर होगे इनको लिखो एंगल PQN है न यही तो और इसमें एक ही कौण बराबर नहीं है अगर कोई दो तिर्बुच सर्मांग सम है तो उनके संगत कौण जितने भी हैं सभी बराबर होते हैं संगत भुजाएं भी बराबर होती है इसमें A, B and C मतलब समझ रहे हो अच्छा एक तो A, B, M यह कौण और एक A, B, C मतलब यह पूरे के लिए एक तो अभी सिर्फ हाफ के लिए था यह बराबर है PQR के किसके? P, Q, R क ठीक है? अब देखो P, Q, R तो तुम इसको एक बार और भी लिख सकते हो A, B, C, E, Q, E, Q, E, Q QR इसको एक वैसा नमबर फाइस्ट बना लो चुकि हम इसी को यूज करेंगे बागी और कोई से मतलब नहीं है इतना हो गए जल्दी करो फट से लिख लो और हाँ, कैमरे के सामने से हटने के बाद हम कहा जाते हैं इसको P, R, Study 4.0 चैनल पे आके देख लो P, R, Study 4.0 चैनल पे आके देख लो कि हम कैमरे के सामने से हटते हैं तो कहा जाते हैं जो तुम लोग कहते हो भाग गए, कहा भाग गए वही कहा चुप गए ये कैमरा आगे है, वह पीछे आगया पीछे आने पाइसा होता है पीछे इफली आता हूं कि बोर्ड आपको क्लियर दिखाई पड़े हम सामने छेक के खड़े रहते हैं तो दिक्कत होती इफली मैं पीछे थोड़ा घूम लेता हूं ऐसे टाहल लेता हूं मतलब इवनिंग वाक कर लेता हूं और फिर सामने चला जाता हूं फिर दिखने लगता हूं यह है हां चलो हां तो यह क्या हुआ यह बराबर हो गया अब तुम क्या कर सकते है इसमें देखो क्या क्या बराबर हो सकता है अरे यार सिम्पल सी बात है ये भूजाएं भी बराबर है बस सीधी सीवाथ है दो ही चीट इसमें बराबर करना है चलो लिखो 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 आब तिर्भूज एबीसी और कौन-कौन अबको लिखो लिखो एबीसी पूरा पूरा पिक्यू ए र से तथा तिर्भूज प्रकाष एब करके लिखो लिखो बराबर है रिजन है दिया है हां दिया ना वहीं यह दिया है और क्या करोगे तुम जल्दी से आगे लिखो फट से इसमें पीजिवी qr के बराबर दिया है रीजन लिख दो ब्रेकृड में दिया है और हाँ वासी तो दिया ही है इसमें हमने एकटी कॉन भी बराबर ये निकाला था भी ना पहले इसको लिख लो एंगल ABC इक्वल एंगल PQR लिख लो यह समीकरण मेंने कौन सा बनाया था भाई दूसरा बनाया था पहला एक पीछे बना था ना यहीं को ऐसा नमबर सिकेंड मान लो समीकरण 2 यहां पर लिख लो समीकरण 2 से ठीक है यह कहा है बराबर समीकरण 2 से और यह बराबर आया था मैंने बताया था मैंने समझाया था ना आवताया था तो यहां पे तुम लोग कायर को आकर देख रहा है और छलो ठीक है एकूड अगे बढ़ें चलिये अब ध्यान दिजिए दिए आप इसलिए इसके सामने मत आईएगा हाँ आप अब दिखाएंगे दे अब देखो बच्चा बीसी भी बराबर है क्यों आर के क्यों बराबर है क्योंकि यह दिया है कहा गया यह बीसी यह क्यों आर के बराबर है तो तुम लिख लो बीसी बराबर क्यों आर कोई स्ट्रक में लिख लो दिया है सब मिल गया बचा क्या है एक भुजा बराबर हो गई, एक कोण बराबर हो गई, एक भुजा बराबर हो गई आप तुम लिख सकते हो triangle ABC congrience to triangle PQR क्यूं हो गया? region लिखो कोई श्ठक में by SAS मतलब भुजा कोण भुजा सरवांग समता नियम से यह हो गया congrience इस तरह से आपका यह पूरा हो गया, खतम हो गया है ना? कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो निसंग कोच कमेंट कर सकते हो, ठीक है? तो बच्चों इसके सामने से मैं जो हटा हूँ इधर साइड में आया हूँ आप लोगों को कैसे दिख रहा है? आप समझ गये ना कैमेरे के सामने से हट के कहा जाते हैं तुम लोग पूछते ठेधे आप काह गया हो जाते हो? हाँ दोस्तों तो आप लोगों कोई सीलिए तो यह बिहाइंड व्यू दिखा रहे ना कि इसमें क्या क्या दिखता है आप क्या क्या होता है चलिए पारदर सिता बनी देने चाहिए न हमारी सरकार भी कहते हैं चुपके से कुछ सब्सक्राइब करें लिखना तो इस स्पेस मत देना बीच में जिससे तुरंद मिल जाए रेंगल वाला समझ में नहीं आता भाईया देखो ट्रेंगल का समझ में आएगा बाबू लेकिन दिक्कत क्या है ना मौहमद अंसारी जी कि आप सूरू से देखे नहीं हो जिन बच्च जिनको नहीं आते उनको समझ में नहीं आएगा ठीक है इसलिए क्या करोगे आप लोग को पहले बेसिक वाला आना चाहिए तो वहां पर जादा संख्या बढ़ गई बिहाइंड वी वालों में चलो ठीक है फिर बहुत-बहुत धन्यवाद आपको यह क्लास हर रोज होती है स साथ बज़े से होती है देखो मैं ऐसे बंद करता हूं देख रहा नो तुम लोग अब यह लाइब में बंद कर दे रहा हूं